हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Princewood Education में। आज की इस क्लास में हम आपको हिंदी के प्रमुख संप्रदाय या वाद के बारे में बताएंगे और उनके प्रवर्तक के बारे में भी बताएंगे, जो कि परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है रस संप्रदाय। जो रस संप्रदाय थे उसके प्रवर्तक थे भरत मुनि। रस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन थे? भरत मुनि। नेक्स्ट क्या है? अलंकार संप्रदाय। अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक थे भामा और मम्मट। भामा और मम्मट जो थे वो अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक थे। मुख्य रूप से इसमें भामा का नाम लिया जाता है। किसका? भामा। रस संप्रदाय के प्रवर्तक थे भरत मुनि। नेक्स्ट क्या है? अलंकार संप्रदाय। अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक थे भामा और मम्मट। नेक्स्ट क्या है? रीति संप्रदाय। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक थे दंडी और वामन। नेक्स्ट है ध्वनि संप्रदाय। ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक थे आनंद वर्धन। फिर से एक बार रिपीट करते हैं कि रस संप्रदाय की बात करेंगे तो उसके प्रवर्तक थे भरत मुनि। अलंकार संप्रदाय की बात करेंगे तो उसके प्रवर्तक हैं भामा और मम्मट। रीति संप्रदाय की बात करेंगे तो रीति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं दंडी और वामन। कौन है? दंडी और वामन। ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक हैं आनंद वर्धन। ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? आनंद वर्धन। नेक्स्ट है वक्रोक्ति संप्रदाय। वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं कुंतक। वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं कुंतक। नेक्स्ट है औचित्य संप्रदाय। औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक हैं क्षेमेंद्र। औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक हैं क्षेमेंद्र। नेक्स्ट है रीतिवाद। रीतिवाद के प्रवर्तक हैं केशव दास। रीतिवाद के प्रवर्तक कौन है? केशव दास। फिर से देख लेते हैं, वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं कुंतक, औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक हैं क्षेमेंद्र, रीतिवाद के प्रवर्तक हैं केशव दास। रीतिवाद के प्रवर्तक कौन है? केशव दास। नेक्स्ट है स्वच्छंदतावाद। इसके प्रवर्तक हैं श्रीधर पाठक। इंपॉर्टेंट है, स्वच्छंदतावाद इसके प्रवर्तक हैं श्रीधर पाठक। छायावाद। छायावाद के प्रवर्तक हैं जयशंकर प्रसाद। छायावाद के प्रवर्तक हैं जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है हालावाद। हालावाद के प्रवर्तक हैं हरिवंश राय बच्चन। हालावाद के प्रवर्तक हैं हरिवंश राय बच्चन। देखिए, अगर छायावाद पूछा जाता है तो जयशंकर प्रसाद हैं, अगर हालावाद पूछा जाएगा तो हरिवंश राय बच्चन हैं। प्रपद्यवाद या नकेनवाद इसके प्रवर्तक हैं नलिन विलोचन शर्मा। नलिन विलोचन शर्मा जो है वो प्रपद्यवाद या नकेनवाद के प्रवर्तक हैं। नेक्स्ट है मांसलवाद के प्रवर्तक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। मांसलवाद के प्रवर्तक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। नेक्स्ट है कैप्सूलवाद। कैप्सूलवाद के प्रवर्तक हैं ओमकार नाथ त्रिपाठी। कैप्सूलवाद के प्रवर्तक हैं ओमकार नाथ त्रिपाठी। नेक्स्ट है औदात्यवाद। औदात्यवाद के प्रवर्तक हैं लोजाइनस। लोजाइनस जो है वो औदात्यवाद के प्रवर्तक हैं। अस्तित्ववाद के प्रवर्तक हैं सोरेन कीर्कगार्ड।
अस्तित्ववाद के प्रवर्तक हैं सोरेन कीर्कगार्ड। फिर से देख लेते हैं, प्रपद्यवाद या नकेनवाद के प्रवर्तक हैं नलिन विलोचन शर्मा। प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन है? प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं अज्ञेय। प्रपद्यवाद या नकेनवाद के प्रवर्तक हैं नलिन विलोचन शर्मा। मांसलवाद के प्रवर्तक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। कैप्सूलवाद के प्रवर्तक हैं ओमकार नाथ त्रिपाठी। नेक्स्ट है औदात्यवाद के प्रवर्तक हैं लोजाइनस। लोनजाइनस जो है वो औदात्यवाद के प्रवर्तक हैं। नेक्स्ट है अस्तित्ववाद के प्रवर्तक हैं सोरेन कीर्कगार्ड। अस्तित्ववाद के प्रवर्तक हैं सोरेन कीर्कगार्ड। नेक्स्ट है मार्क्सवाद जो है उसके प्रवर्तक हैं कार्ल मार्क्स। मार्क्सवाद के प्रवर्तक हैं कार्ल मार्क्स। मनोविश्लेषणवाद इंपॉर्टेंट है, मनोविश्लेषणवाद जो है उसके प्रवर्तक हैं फ्रॉयड। मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक हैं फ्रायड। फ्रायड जो है वो मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक हैं। नेक्स्ट है प्रतीकवाद। प्रतीकवाद के प्रवर्तक हैं जीन मॉरियस। प्रतीकवाद के प्रवर्तक हैं जीन मॉरियस। अभिव्यंजनावाद। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक हैं बेनेदेत्तो क्रोचे। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक हैं बेनेदेत्तो क्रोचे। नेक्स्ट है बिंबवाद। बिंबवाद के प्रवर्तक हैं टी ई ह्यूम। तो मार्क्सवाद के प्रवर्तक कौन हो गए? Karl Marx. मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक कौन हो गए? फ्रायड। प्रतीकवाद के प्रवर्तक हो गए जीन मॉरियस। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक हो गए बेनेदेत्तो क्रोचे। बिंबवाद के प्रवर्तक कौन हो गए? टी ई ह्यूम। एक बार फिर से रिपीट करा देते हैं। रस संप्रदाय के प्रवर्तक हो गए भरत मुनि। रस संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? भरत मुनि। अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक हैं भामा और मम्मट। अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? भामा और मम्मट। रीति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं दंडी और वामन। दंडी और वामन जो है वो रीति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं। ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक हैं आनंद वर्धन। ध्वनि संप्रदाय के प्रवर्तक कौन है? आनंद वर्धन। नेक्स्ट है वक्रोक्ति संप्रदाय। वक्रोक्ति संप्रदाय के प्रवर्तक हैं कुंतक। औचित्य संप्रदाय। औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक हैं क्षेमेंद्र। नेक्स्ट है रीतिवाद के प्रवर्तक हैं। रीतिवाद के प्रवर्तक कौन है? केशव दास। स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हैं श्रीधर पाठक। स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हैं श्रीधर पाठक। छायावाद के प्रवर्तक हैं जयशंकर प्रसाद। छायावाद के प्रवर्तक कौन है? जयशंकर प्रसाद। हालावाद के प्रवर्तक हैं हरिवंश राय बच्चन। प्रयोगवाद के प्रवर्तक हैं अज्ञेय। प्रपद्यवाद या नकेनवाद के प्रवर्तक हैं नलिन विलोचन शर्मा। नलिन विलोचन शर्मा जो है वो प्रपद्यवाद या नकेनवाद के प्रवर्तक हैं। मांसलवाद के प्रवर्तक हैं रामेश्वर शुक्ल अंचल। कैप्सूलवाद के प्रवर्तक हैं ओमकार नाथ त्रिपाठी। नेक्स्ट है औदात्यवाद के प्रवर्तक हैं लोनजाइनस। औदात्यवाद के प्रवर्तक हैं लोनजाइनस। अस्तित्ववाद के प्रवर्तक हैं सोरेन कीर्कगार्ड। अस्तित्ववाद के प्रवर्तक हैं सोरेन कीर्कगार्ड। नेक्स्ट है मार्क्सवाद के प्रवर्तक हैं कार्ल मार्क्स। नेक्स्ट है मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक हैं फ्रायड, जो कि इंपॉर्टेंट है। मनोविश्लेषणवाद के प्रवर्तक कौन है? फ्रायड। नेक्स्ट है प्रतीकवाद। प्रतीकवाद के प्रवर्तक हैं जीन मॉरियस।
जीन मॉरियस जो है वो प्रतीकवाद के प्रवर्तक हैं। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक हैं ब्रेन देतो क्रोंचे। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक हैं ब्रेन देतो क्रोंचे। नेक्स्ट है बिंबवाद के प्रवर्तक हैं टी ई ह्यूम। कौन है? टी ई ह्यूम। तो इस तरह से हमने हिंदी के प्रमुख संप्रदाय वाद को पढ़ा और उसके प्रवर्तक पढ़े। नेक्स्ट वीडियो में मैं इसके आगे का टॉपिक कराऊंगी। बीएड एंड सीटेट की सभी क्लासेस देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहां से जाकर आप देख सकते हैं। पीडीएफ के लिए आप हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।